Now students देखिए ये क्वेश्चन बच्चे ने पूछा है, इनका डाउट है, ठीक है ना। अब इस क्वेश्चन में देखिए है कुछ भी नहीं, ज्यादा टेंशन नहीं कुछ भी। देखिए क्या क्वेश्चन में कह रहा है, कह रहा है कि, अ, tower bridge is a grade I, uh, grade I listed combined, ये सब आप ये सब पढ़ लेना, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप यहां से देखो, in this bridge two towers of equal height, ठीक है ना। पहले एक bridge के बारे में बताया हुआ है, ठीक है ना। Bridge कैसा होगा सोचो, देखो आप लोग बड़े बड़े पैराग्राफ देख के परेशान मत हो भाई। Bridge होगा, कोई पुल होगा इस तरीके से, इसमें से दो टावर खड़े हुए हैं, बस आप टावर को देखो, ये एक टावर यहां पर है और एक टावर यहां पर है ना। Bridge कैसे होगा, नीचे पानी होगा और bridge इस तरीके से bridge गया हुआ है और इस bridge पे दो टावर खड़े हुए हैं इस तरीके से, करेक्ट। और यहाँ पे बीच में कोई रोड होगा इस तरीके से, करेक्ट। तो बस आपको लैंग्वेज में कंफ्यूज किया गया है, ज्यादा टेंशन है नहीं कुछ। देखो मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूं क्या चल रहा है इसमें। बच्चों दो ब्रिजेस हैं आपके पास, ठीक है। पढ़िए, कह रहा है in this bridge two towers of, यहां पे दो bridge कह रहा हूं, I am very sorry, in this bridge में, इस bridge में दो towers हैं, ठीक है ना। Two towers of equal height are standing opposite each other on either side of a road which is 80 metre wide. अब देखो बच्चों, आप टेंशन मत लो ज्यादा, आप सिर्फ ये पढ़ो ना, आप सिर्फ ये पढ़ो, ये जो इंफॉर्मेशन आपको देके रखा हुआ है, क्या कह रहा है कि इस bridge, इस bridge में क्या है, दो टावर है, इक्वल हाइट के दो tower standing opposite each other on either side of the road which is 80 metre wide. ये बहुत मजेदार बात इन्होंने बता दी है, बात समझो। ये देखो, ये, ये देखिए बच्चों, ये 80 मीटर वाइड रोड है, ये रोड ऐसे करके आ रही है, समझो ना आपकी तरफ, ये रोड आप सामने खड़े हुए हो, रोड ऐसे करके आ रही है और रोड की चौड़ाई आपको देके रखा है कितना, 80 मीटर। तो अगर आप सामने खड़े हो तो ये मान लो कि आप सामने खड़े होकर देख रहे हो तो ये आपको चौड़ाई रोड की कितनी दिखाई पड़ेगी, 80 मीटर, ठीक। एक टावर इधर खड़ा हुआ है, एक टावर इधर खड़ा हुआ है, इस तरीके से ये 80 मीटर चौड़ाई है रोड की, एक टावर इधर खड़ा हुआ है राइट में, और उतना ही लेंथ का, उतने ही हाइट का एक टावर इधर खड़ा हुआ है। अब आप समझ सकते होगे तो सिचुएशन क्या होगी, यहां पे देख लीजिए बच्चों, मैं न्यू पेज पे डायग्राम बना रहा हूं क्योंकि यहां तो आ नहीं पाएगा, है ना। आप समझो ये रोड है आपकी, ये इस तरीके से ये रोड है, ठीक। रोड कितनी बच्चों, 80 मीटर वाइड है, ठीक। और टावर के नाम ए बी और सी डी आपको देके रखे हुए हैं, ठीक है ना। सो एक टावर ये इस तरीके से बनाइए, ये देखिए ये एक टावर है आपकी ए बी और दूसरी टावर है आपकी ये इस तरीके से सी डी, करेक्ट। ये ए बी है और ये क्या है आपकी सी डी है। बच्चों क्वेश्चन में उसने बोला है कि दोनों towers की जो लेंथ है वो इक्वल है, तो आप अंदाजा लगा के दोनों की लेंथ को इक्वल बनाने की कोशिश करिएगा, दोनों की हाइट इक्वल है, ठीक। सो यहां से देखो ये कुछ थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा दिख जाए तो आप उसको इग्नोर कर देना, एकदम सीधा सीधा वर्टिकली है ना, नीचे 90 डिग्री बना रहा है ये टावर और दोनों की हाइट सेम है। सो दोनों की हाइट क्या है, सेम है। ये नीचे दोनों की हाइट आपको सेम लग रही है।
तो स्टूडेंट्स एक टावर है आपकी CD according to the diagram अगर हम जाएँ तो यहाँ पे देखो ये सीडी लिखा हुआ है, यहाँ पे ए बी लिखा हुआ है, ठीक। तो ये वाली टावर है आपकी सीडी, ये 90 डिग्री बनाएगी यहाँ पे नीचे। और इसी तरीके से स्टूडेंट्स जो दूसरी टावर है आपकी उसका नाम क्या है, ए बी, करेक्ट, ये भी 90 डिग्री यहाँ पर बना रही है, ठीक। अब आइए सवाल पूछ पढ़ते हैं। देखो सवाल थोड़ा समझो, एक टावर देखो मैं ऐसा दिखा दे रहा हूँ, ये रोड है 80 मीटर वाइड, एक टावर इधर खड़ी हुई है, ठीक, और दूसरी टावर अब कहाँ पे खड़ा कर दें, समझ जाओ, यहाँ खड़ी हुई दूसरी टावर, ठीक। सो Neeta क्या करती है, यहाँ से यहाँ बीच में कहीं खड़ी होती, बीच में का मतलब है कि क्या मिड पॉइंट पे खड़ी हो जाएगी? नहीं, ऐसा जरूरी नहीं कि वो मिड पॉइंट पे खड़ी, लेकिन जहां पे भी वो खड़ी होकर देखती, एक बार ये वाली बिल्डिंग, एक बार ये वाली टावर के टॉप को देखती है, एक बार ये वाली टावर के टॉप, टॉप को देखती है। क्या आप अज्यूम कर सकते हो? जैसे कि एक टावर इधर है, अब आप, आप इमेजिन करो आप खड़े हो Neeta की जगह, एक टावर इधर है, एक टावर इधर है, है ना, ये, और बीच में ये रोड की चौड़ाई 80 मीटर है, ठीक। ये दो टावर ऐसे खड़ी, आप बीच में खड़े हो गए, बीच में का मतलब है मिडिल पॉइंट, एकदम मिड पॉइंट पे खड़ा होना ऐसा जरूरी नहीं, ना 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 ना, ठीक। आप बीच में कहीं पे, अरे भाई कहीं पे भी खड़े हो गए, यहाँ पे, यहाँ पे देखो चेक कर लो, ये जो Neeta है, ठीक, ये क्या पता यहाँ खड़ी हो, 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 हमें नहीं पता कहाँ खड़ी है, ठीक। लेकिन जहां पर भी खड़ी है, अब जैसे यही, यही, यही सिचुएशन ले लो, मैं रूम में खड़ा हुआ हूँ, एक टावर मेरे राइट में, एक लेफ्ट में, और ये रोड है 80 मीटर वाइड है, ठीक। सो ध्यान से चेक करो, एक बार मैं क्या करूंगा, इस टावर को देखूंगा यहां से खड़े होके, ये ऐसे, ठीक, और एक बार इस वाली टावर के टॉप को देखूंगा, टावर के टॉप को देखूंगा, ये ऐसे। अब ध्यान से सुनिए, ध्यान से बच्चों, आपको ज्यादा गर्दन कब उठानी पड़ेगी, ऐसे आप फील करो, जो टावर आपसे, जो टावर आपसे आपके पास होगी, क्या मैंने सही बोला भाई? जिस टावर के आप पास में होगे भाई, आप फील कर लो जाके, किसी बिल्डिंग के पास में खड़े हो जाओ, एकदम जाके बिल्डिंग के नीचे खड़े हो जाओ, ठीक। बिल्डिंग को दूर से देखोगे ना तो उसका टॉप आराम से दिख जाएगा, लेकिन पास जाके देखोगे तो ये ऐसे देखना पड़ेगा, यानी कि एंगल ऑफ एलिवेशन कब ज्यादा बनेगा, कब ज्यादा गर्दन उठानी पड़ रही है, जब आप टावर को पास से देखते हो। मतलब समझो कि अगर हमने अज्यूम कर लिया कि Neeta इस पॉइंट पे खड़ी हुई है, ये देखिए बच्चों यहां कहीं, ये 80 मीटर वाइड है, ये जो रोड है ये 80 मीटर वाइड है, ठीक, एक टावर इधर, एक टावर इधर, 80 मीटर, यानी कि दोनों towers के बीच का डिस्टेंस कितना है, 80 मीटर है। सो डी से बी तक ये दोनों टावर, ये फर्स्ट टावर सेकंड टावर, ठीक, इसके बीच का डिस्टेंस 80 मीटर दिया हुआ है, ये डी बी पूरा, ठीक। अब देखो Neeta यहां कहीं खड़ी है मान लो, ये वाले पॉइंट पे Neeta खड़ी हुई है मान लो, पॉइंट एन पे, Neeta मीता जो भी नाम है इनका, ठीक। अब एक बार यहां से खड़े होकर इस टावर को देखेगी और एक बार यहां से खड़े होकर इस टावर को देखेगी, ठीक। दोनों towers का एंगल ऑफ एलिवेशन दिया हुआ है, कहां पे एंगल ज्यादा रखोगे, कहां पर एंगल कम रखोगे। तो भाई Neeta जिस बिल्डिंग के पास में होगी या जिस टावर के पास में होगी वहां पे एंगल ज्यादा बनेगा, एंगल ऑफ एलिवेशन। मैंने आपको बताया ना, आप भाई आप प्रैक्टिकल करके देख लो ना, जिस बिल्डिंग के पास में खड़े होकर उसके टॉप को देखोगे तो एंगल ऑफ एलिवेशन वहां ज्यादा बनेगा ना, ठीक। और जिस बिल्डिंग से आप दूर रहोगे उसके टॉप को देखने में कोई टेंशन नहीं, थोड़ा ही गर्दन उठाना पड़ेगा। ऐसे आप ऐसा अज्यूम किया करो, ये सब सोचने के तरीके हैं, ठीक।
तो ज्यादा एंगल ऑफ एलिवेशन कहाँ बनता है? तो जवाब है जिस टावर के पास में होते हो आप। तो ये Neeta ए बी के पास में, let us assume, अरे भाई मान लो, ठीक। क्वेश्चन थोड़ा सा पढ़ लेते हैं बच्चों, यहाँ पर देखते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन के बारे में क्या इंफॉर्मेशन देके रखी है। देख लो, कह रहा है during summer holiday Neeta visited to the tower bridge. ये Neeta bridge के पास घूमने गई, she stood at some point on the road between these two towers, ठीक है। इन दोनों टावर के बीच में वो किसी पॉइंट पे खड़ी हो गई, सपोज पॉइंट एन पे। अब देखते हैं, कह रहा from that point between the two towers on the road the angle of elevation of the top of the towers was 60 degree and 30 degree respectively. मतलब एक बार एंगल ऑफ एलिवेशन 60 बन रहा है, एक बार एंगल ऑफ एलिवेशन कितना बन रहा है, 30 डिग्री बन रहा है, ठीक है। अब ध्यान से चेक करो बच्चों, क्या इन्होंने टावर ए बी और सी डी के बारे में बात करा है? क्वेश्चन में तो उन्होंने कहीं बात नहीं किया है, ठीक है, कोई बात नहीं है। सो हम एक काम कर लेते हैं, yes, find the distance of the point from the base of the tower where the Neeta was standing while measuring the height, ठीक है, ये तो आ जाएगा, लेकिन ए बी और सी डी के बारे में इन्होंने कहीं पे कुछ बात करी नहीं है, तो कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है, ठीक है। आप एक काम करो, मान लो कि Neeta यहाँ पे खड़ी हुई ए बी के पास, मान लो, मानने में क्या जाता है, ठीक। सो अब आप क्या करोगे, यहाँ से Neeta जब देखेगी ए बी टावर के टॉप ए को, ये ऐसे, ठीक, तो एन को आपको ए से ज्वाइन करना पड़ेगा, और इसी तरीके से जब यहाँ से Neeta खड़ी होकर देखेगी सी डी टावर के टॉप को, ये ऐसे, तो जो टावर इससे दूर है, Neeta से ये वाली टावर दूर है, तो उसको आराम से देख लेगी, यानी कि एंगल ऑफ एलिवेशन ज्यादा कहां बनेगा, जिस टावर के पास है Neeta, तो ए बी के पास है, तो यहां एंगल ऑफ एलिवेशन ज्यादा बनेगा, तो यहां आपको 60 लेना है और यहां आपको 30 लेना है। क्यों? क्योंकि Neeta ये वाली टावर से दूर खड़ी हुई है, और दूर खड़ी होगी तो आराम से टॉप को देख लेगी, ज्यादा उसको गर्दन नहीं उठानी पड़ेगी अपनी, ऐसे ऐसे नहीं, आराम से ये ऐसे देख लेगी, ठीक। तो बस ऐसा सोचते हुए आपने डायग्राम कवर किया। अब सुनो क्वेश्चन क्या पूछता है। पहला क्वेश्चन बच्चों देखिए आपसे क्या पूछता है। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि find the distance of the point from the base of the tower where Neeta was standing while measuring the height. अब क्वेश्चन तो यहां पर एक बार फिर से पढ़ लो, find the distance of the point, यानी कि उस पॉइंट की डिस्टेंस निकालनी कहां से, from the base of the tower से, जहां Neeta खड़ी होकर उसकी हाइट मेजर कर रही है। मतलब समझो यहां पे ध्यान से चेक करो बच्चों, Neeta यहां पे खड़ी है, तो इस पॉइंट एन की डिस्टेंस निकालनी कहां से, टावर के बेस से। टावर के बेस ए बी, ये जो ए बी टावर का बेस है बी, यहां से डिस्टेंस निकालनी, यानी कि बी एन निकालना है आपको। और दूसरा आपको ये जो पॉइंट जहां Neeta खड़ी है, इस पॉइंट की डिस्टेंस निकालनी दूसरे वाले टावर के बेस, दूसरा वाला टावर का बेस क्या है, डी, डी से डिस्टेंस निकालनी, यानी कि आपको डी एन निकालना है, ठीक है। दो बातें तो ये निकालनी है। उसके बाद सवाल आइए पढ़ते हैं। आपको कह रहा है क्या कि Neeta use some application of trigonometry she learn in her class to find the height of the towers without actually measuring them. What, uh, what would be the height of the tower she would have calculated. मतलब समझो, देखो कह रहा है Neeta ने अपनी क्लास में, ठीक है, Neeta class टेंथ की स्टूडेंट है, Neeta ने अपनी क्लास में trigonometry के एप्लीकेशन सीखे हुए कह रहे हैं, तो क्या उस trigonometric एप्लीकेशन की हेल्प से वो हाइट निकाल सकती है? हाँ निकाल सकती है। अब इसकी हाइट को बच्चों एच मान लीजिए, और इसकी हाइट भी कितनी हो जाएगी? एच। क्यों सर? क्योंकि सर क्वेश्चन में बोला है कि दोनों की हाइट इक्वल है, जाके चेक कर लीजिए, ठीक है ना। In this bridge two towers of equal height बोल दिया ना उसने, दोनों टावर की हाइट कैसी है? इक्वल है, तो जितनी हाइट इसकी है उतनी हाइट इसकी है। अब देखो, अब Neeta ने अपनी क्लास में क्या पढ़ा है? trigonometry पढ़ा है, तो उसकी हेल्प से वो कैलकुलेशन करेगी विदाउट मेजरिंग द हाइट, यानी कि ऐसा थोड़ी ना है कि टावर पे चढ़ जाएगी उसकी हाइट मेजर करके लेके आएगी। एक मेजरिंग जो मेजरमेंट वाला एक, अ, जो आपका स्केल आता है, ऐसा थोड़ा ना वो स्केल ले जाएगी और टावर पे चढ़ जाएगी और उस स्केल से पूरा टावर का लेंथ मेजर करेगी, नहीं, ऐसा नहीं है। उसकी हाइट को वो trigonometry की हेल्प से मेजर करेगी। और ये प्रैक्टिकल सिचुएशन होती है बच्चों, ऐसा ये लोग इसलिए दे रहे हैं, मैं आपको बता दूं। देखो बच्चों, एक इंस्ट्रूमेंट आता है, पता है? यस, एक इंस्ट्रूमेंट आता है जिसकी हेल्प से यहाँ खड़े होकर आप एंगल ऑफ एलिवेशन मेजर कर लेते हो। तो भाई Neeta के पास वो इंस्ट्रूमेंट होगा, ऐसा सोचो आप। तो आपको केस स्टडी दी हुई है, तो एंगल ऑफ एलिवेशन ये वाली टावर के लिए कितना आ रहा है 60, और ये वाली टावर के लिए कितना आ रहा है 30 डिग्री। तो भाई उसने एंगल मेजर कर लिया यहाँ पे खड़े होकर, ठीक है। अब वो क्या करेगी, वो अपने फ्रेंड से बोलेगी, बोलेगी कि जाओ भाई तुम एक काम करो, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस मेजर कर लो, है ना। बी एन उसको पता चल जाएगा तो वो trigonometry नहीं लगा देगी टेन थीटा, ऐसे सोचो आप। अगर उसको बी एन पता चल जाए तो वो टेन सिक्सटी लगा देगी ये वाले ट्रायंगल में, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अगर वो अपने दोस्त से बोल दे कि बी से एन तक की लेंथ निकाल के लाओ कि मैं कहां खड़ी हुई हूं, इसके बेस से मैं कहां खड़ी, अगर बी एन आ जाएगा बच्चों, ठीक, तो वो टेन सिक्सटी लगा के हाइट पता कर लेगी। या वो अपने दोस्त से बोलेगी कि जाओ डी से लेके एन तक की डिस्टेंस बता दो मुझे, मैं कहां खड़ी हुई हूं यहाँ पे, डी एन अगर पता चल जाएगा तो वो ट्रायंगल सी डी एन में टेन थर्टी लगा के परपेंडिकुलर अपॉन बेस से बेस डी एन पता चल जाएगा, परपेंडिकुलर हाइट आप निकाल लेगी वो। तो ये चीज है, लेकिन यहां पर हमको मैथमेटिकली करके दिखाना है। तो चलिए बच्चों ट्राई करते हैं इसको, ठीक। अब ट्राई कैसे करोगे, ध्यान से चेक करो बच्चों, एक काम करिए, देखिए यहां से देखो बी एन को हमने एक्स अज्यूम किया, ठीक। तो एक बात बताओ डी एन कितना हो जाएगा बच्चों, ये पूरा 80 था तो 80 में से एक्स माइनस करोगे तो डी एन कितना हो जाएगा, 80 माइनस एक्स, सही है। ये लीजिए। अब देखिए बच्चों कुछ नहीं करना है यहां पर, कितने अननोन है, वन टू, टू अननोन है, एक्स और एच, देख लो टू अननोन है, टू ट्रायंगल्स हैं आपके पास, कौन से, ट्रायंगल ए बी एन है, यस सर है तो, तो आप एक काम करो, in triangle A B N लगा दीजिए बच्चों, ट्रायंगल ए बी एन में लगाइए टेन सिक्सटी, ठीक। सो क्या हो जाएगा यहां से, आपने लगाया टेन सिक्सटी, हाँ भाई टेन क्या होता है बताओ, टेन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर कितना है ए बी, बेस कितना है बी एन, ठीक, तो A B by B N, so A B by B N, सही है। अब सुनो टेन सिक्सटी कितना होता है, रूट थ्री, कुछ नहीं कर रहे भाई, टेन सिक्सटी की वैल्यू रखी root three is equals to A B को आपने क्या माना है एच, ए बी की जगह आपने एच रख दिया, ठीक, अपॉन में बच्चों बी एन कितना माना है आपने, एक्स माना है, तो बी एन की जगह आपने एक्स रख दिया, ठीक, ये लीजिए, ठीक है स्टूडेंट्स। अब यहां से आप एक्स, एक्स को इधर भेज दो और रूट थ्री को इधर भेज दो, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, एच बाय रूट थ्री, यानी कि एक्स की वैल्यू आपने एच के टर्म्स में निकाल ली, ठीक है।
X की value h by root three और यूनिट क्या होगी? मीटर्स। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मीटर में दिया हुआ ना। चलो अब छोड़ो, अब एक काम करो, अब आप ट्रायंगल सी डी एन में आ जाओ। So in triangle C D N, correct, क्या करोगे? टेन थर्टी लगा दो। सो, जैसे ही आप टेन थर्टी लगाओगे बच्चों, क्या होता है टेन थर्टी बताइए? परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर कौन है? सी डी, ये लीजिए, और बेस कौन है बच्चों? डी एन, ये लीजिए। अब देखिए टेन थर्टी कितना होता है बच्चों? टेन थर्टी की वैल्यू trigonometric टेबल से आप देखोगे तो one by root three. So कुछ नहीं किया है, टेन थर्टी की जगह वन बाय रूट थ्री और C D by D N. C D कितना है students? H by D N कितना है? डी एन देखिए एक्स के टर्म्स में एट्टी माइनस एक्स, तो डी एन की जगह हम क्या रखेंगे? ये डी एन की जगह एट्टी माइनस एक्स रख दिया, ये लीजिए, ठीक है। अब ध्यान दें बच्चों, कुछ नहीं करना है, दो इक्वेशंस हैं आपके पास और दो अननोन्स हैं, आ जाएगा आराम से, कुछ नहीं करना है। इसको इधर मल्टीप्लाई करो, चलो 80 माइनस एक्स इंटू वन क्या हो जाएगा? 80 माइनस एक्स, भाई चेक कर लो ना, इसको वन से मल्टीप्लाई करोगे, लो दिखा दे रहा हूँ वन से, इज इक्वल्स टू क्या आ गया? एच इंटू रूट थ्री, ये लीजिए h into root three h root three. अब वन को इधर मल्टीप्लाई करोगे तो इतना ही आ जाएगा 80 माइनस एक्स इंटू वन, तो 80 माइनस एक्स आ जाएगा, यानी कि 80 minus x is equals to क्या आ गया? एच रूट थ्री। अब करना कुछ नहीं है बच्चों, यहाँ पर ध्यान से चेक करो, ये जो x की वैल्यू है h बाई रूट थ्री यहाँ ले आके रख दीजिए। सो 80 माइनस एक्स की जगह क्या रखोगे? H बाई रूट थ्री और इज इक्वल्स टू में क्या है? H रूट थ्री, ये लीजिए कितना आसान है। अब minus h by root three को राइट हैंड साइड आप ट्रांसपोज कर दोगे, ठीक है, तो यहां से क्या आ जाएगा, देखो यहां एच रूट थ्री है और ये देखिए बच्चों माइनस का एच बाई रूट थ्री था, राइट में जाएगा, सो प्लस का एच बाई रूट थ्री हो जाएगा। यस सर, ठीक। सो यहां से इक्वेशन आ रही है आपके पास कितनी, 80 is equals to h root three और plus h by root three. Okay, अब ध्यान देंगे बच्चे, ध्यान देंगे, यहां से देखिए 80 इज इक्वल्स टू, ध्यान दें स्टूडेंट्स, एच कॉमन आ जाएगा, ब्रैकेट में यहां क्या बचेगा? रूट थ्री, भाई चेक कर लो ना, यहां से एच बाहर चला गया तो रूट थ्री और प्लस यहां से एच जाएगा तो यहां कुछ नहीं बचेगा तो वन मान लेंगे, यानी कि वन बाय रूट थ्री, ये लीजिए, ठीक। अब 80 इज इक्वल्स टू बच्चों एच, और ध्यान दो इसको कैसे सॉल्व करोगे, कुछ नहीं करना है भाई इसमें। अगर आपको मैं दे देता three plus one by three तो कैसे सॉल्व करते, इसको इससे मल्टीप्लाई करके वन ऐड कर देते, थ्री थ्री nine plus one ten by three, ये लो। तो बताओ इसको कैसे सॉल्व करोगे, root three plus one by root three को कैसे सॉल्व करोगे, ये इधर मल्टीप्लाई होगा, root three into root three कितना होता है थ्री, और थ्री प्लस वन कितना हो जाएगा four, four by root three, ये लीजिए चेक कर लो, root three into root three three, three plus one four, four by root three, ठीक। तो ये चीज सॉल्व करके आ गई, root three into root three three, three plus one four, four by root three, ये लीजिए। अब बच्चों ध्यान से चेक करो, eighty is equal to h into, ये इंटू एक्चुअल में, ठीक, फोर बाय रूट थ्री, ये कहने का मतलब है कि एच मल्टीप्लाई कर रहा है किसमें, फोर बाय रूट थ्री में, और इज इक्वल्स टू आ रहा है एट्टी के। कुछ नहीं, इसको इसके इक्वेट कर दिया। अब देखो रूट थ्री इधर डिवाइड कर रहा है, उधर जाके मल्टीप्लाई करेगा। So h is equals to eighty into root three हो जाएगा। और ध्यान दे बच्चे, फोर मल्टीप्लाई कर रहा था एच में तो डिवाइड करेगा, कुछ नहीं है। इसको उधर भेजेगा रेसिप्रोकल हो जाएगा। फोर बाय रूट थ्री था, उधर जाके रूट थ्री बाय फोर हो जाएगा। बस ये सबको आता होगा। अब सुनो, फोर वन फोर होता है, फोर टू और यहाँ जीरो आ गया। बच्चों ध्यान से चेक करो, एच की वैल्यू आ चुकी है आपकी कितनी, twenty into root three, twenty root three, ये लीजिए, यानी कि ट्वेंटी रूट थ्री मीटर से। और सुनो, एग्जाम में अगर आपसे बोलेगा कि हाइट निकालो टावर की up to two correct decimal places, तो हम क्या करेंगे, नाइन्थ क्लास के चैप्टर नंबर वन में और टेंथ क्लास के चैप्टर नंबर वन में रूट थ्री का वैल्यू आपको पढ़ाया गया, कितना होता है, वन पॉइंट सेवन थ्री टू होता है। तो हम कुछ नहीं करेंगे, हम रूट थ्री का वैल्यू यहाँ रख देंगे और डेसिमल्स में आंसर निकाल लेंगे। लेकिन अभी हमें ऐसा कुछ बोला नहीं था, ठीक है, तो हम ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे हैं, ठीक। तो हाइट ऑफ द टावर कितनी आ गई, टू रूट थ्री मीटर्स। अब सुनो, अब बच्चों पीछे चले जाइए और यहां से आप एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। ये लीजिए, so x is equals to बच्चों एच कितना आया है, एच आपका आया था कितना, ट्वेंटी रूट थ्री आया था मीटर्स, है ना। तो ये वाली वैल्यू लाके यहां पे रख दो, एच की जगह आप कितना रखोगे, twenty root three by root three, ये लीजिए रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो गया, सो एक्स की वैल्यू आ गई बच्चों ट्वेंटी मीटर। अब मेरी बात ध्यान दीजिएगा जरा, पीछे जाइए, उसने आपको क्या बोला था, उसने आपको बोला था पार्ट टू को, पार्ट टू को पढ़ो बच्चों। पार्ट टू में बोला था Neeta use some application of trigonometry she learn in her class, है ना, हाइट बतानी थी इसमें पार्ट टू में, तो हाइट हमने बता दी पार्ट टू में। ये लीजिए पार्ट टू का आंसर यहां लिख रहा हूं, ठीक। हाइट बच्चों बता दी हमने क्या, ट्वेंटी रूट थ्री मीटर्स, लीजिए। लेकिन अभी हमने Neeta की पोजीशन को नहीं बताया है। ये देखिए ये Neeta की पोजीशन है, तो Neeta की पोजीशन टावर ए बी से कितनी दूरी पर है, एक्स पर, ठीक। सो एक्स कितना आ गया, ट्वेंटी मीटर। ध्यान से चेक करो बच्चों, यानी कि एन से लेके बी तक का जो डिस्टेंस है ये कितना है आपका, एक्स की वैल्यू ट्वेंटी थी ना, ये आ गया ट्वेंटी, ये लीजिए। और बच्चों अब एट्टी में से आप क्या करोगे, एक्स माइनस कर दोगे, चेक कर लो एट्टी माइनस एक्स, यानी कि एट्टी माइनस ट्वेंटी कितना बचेगा, सिक्सटी, यानी कि ये सिक्सटी मीटर हो गया यहां से यहां तक। यानी कि अब हम आंसर लिखेंगे क्या, Neeta is twenty metre away from the base of the tower A B and sixty metre away from the base of the tower C D. ये चीज आपको लैंग्वेज में एग्जाम में डायग्राम बना के लिखनी पड़ेगी ताकि एग्जामिनर समझ सके, ठीक। क्या लिखोगे आप, Neeta is twenty metre away from the base of the tower A B and sixty metre away from the base of the tower C D. C D से वो, सी डी के बेस से वो सिक्सटी मीटर, लेकिन ए बी के बेस से वो ट्वेंटी मीटर डिस्टेंस पे, ठीक। अब बोलेगा सर क्या इसका रिवर्स केस भी हो सकता है? बिल्कुल, क्या पता डायग्राम ऐसा बन गया होता, ध्यान से चेक करो, जरूरी थोड़ी ना है कि ऐसा ही बने। क्या पता Neeta यहां खड़ी होती, ये सी डी के पास खड़ी होती और ये हम एक्स मान लेते तो ये हमारा एट्टी माइनस एक्स हो जाता, तो इधर ट्वेंटी आता और उधर कितना आता सिक्सटी।
करेक्ट। तो आपको ज्यादा टेंशन नहीं लेना एग्जाम में, आप बस एक डायग्राम बनाओगे ये वाला, और इस डायग्राम के अकॉर्डिंग ही आपको आंसर यहाँ पर दे देना है कि Neeta जो है टावर ए बी से 20 मीटर और टावर सी डी से वो 60 मीटर डिस्टेंस पे खड़ी हुई है। बस अब सुनो, तो चलो ये भी आ गया, पार्ट वन का आंसर था ये, ठीक। सो यही इसने बोला find the distances of the point from the base of the tower, तो हम आंसर में क्या लिखेंगे पार्ट वन का, Neeta is 20 metre away from, मैं लिख लोगे आप फ्रॉम टावर ए बी, है ना, from the base of tower A B and 60 metre away from the base of tower C D, ठीक है, लिख लेना। अब सुनो बच्चों, फिर क्या कह रहा है, कह रहा है find the distance, part three में देखिए, find the distance between the Neeta and top of tower A B, फिर और लगा के उसने बोला find the distance between Neeta and top tower C D. तो अकॉर्डिंग टू आर डायग्राम बच्चों, जो हमारा डायग्राम है उसके अकॉर्डिंग हम आंसर देंगे। मतलब समझो, देखो अब वो कह रहा है आपसे कि Neeta, ये रही Neeta, Neeta और टावर ए बी के टॉप के बीच का डिस्टेंस बताओ, यानी कि ये ए, ए से लेके एन तक का लेंथ बताना है, ए एन बताना है आपको। अब फिर उसने बोला कि Neeta से, Neeta की डिस्टेंस कहां से, टावर सी डी के टॉप से बताना है, यानी कि आपको सी एन बताना है, ये लो, यानी कि ए एन और सी एन बताना है। बताओ बच्चों क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं, या तो पाइथागोरस थ्योरम लगा दो और या तो चुपचाप क्या करो, यहाँ पे देखो एच आपको पता चल चुका है, है ना। सो एच कितना है स्टूडेंट्स, ट्वेंटी रूट थ्री, और यहां से भी एच कितना है आपका, यहां अंदर लिख दे रहा हूं समझ जाना, ट्वेंटी रूट थ्री, ये लीजिए। चाहो तो पाइथागोरस लगा दो, चाहो तो trigonometry लगा दो। अब देखो जरा यहां पे देखिए ये कितना है सिक्सटी, अगर आप कॉस लगा दोगे, कॉस सिक्सटी लगा दीजिए, ये लीजिए कॉस सिक्सटी। बच्चों क्या होता है कॉस, कॉस क्या होता है, कॉस क्या होता है, बेस अपॉन हाइपो, ठीक। तो कॉस सिक्सटी, सिक्सटी के लिए ये अपोजिट वाला एंगल क्या हो जाएगा, अपोजिट वाली साइड कौन जाएगी, परपेंडिकुलर, और बेस रहा ये, ये आपका बेस है, तो बेस कितना है ट्वेंटी और हाइपो कितना है, अच्छा ये भी बड़े मजेदार चीज है, हाइपो तो आपको निकालना है, ठीक है, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो देखो ये सिक्सटी के सामने वाला परपेंडिकुलर, ये बेस हो गया ट्वेंटी और हाइपो क्या है नाइनटी का अपोजिट वाला हाइपो, यानी कि ए एन, तो बेस अपॉन बेस कितना है ट्वेंटी अपॉन हाइपो, हाइपो कितना है ए एन, ये लीजिए। अब ए एन आपको निकालना है, क्या दिक्कत है बताइए। कॉस सिक्सटी कितना होता है बच्चों, कॉस सिक्सटी उतना ही होता है जितना साइन थर्टी होता है, तो कॉस सिक्सटी होता है वन बाय टू, ये लीजिए। So one by two is equal to twenty by A N, correct. अब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कराओगे तो ए एन इंटू वन हो जाएगा ए एन, और is equals to two into twenty कितना होता है फोर्टी मीटर। तो इस तरीके से बच्चों जो Neeta है उसकी डिस्टेंस टावर ए बी के टॉप से कितनी आ गई, 40 मीटर, ये लीजिए। और Neeta की डिस्टेंस सी डी के टॉप से, यानी कि अब आप सी एन निकाल लो, तो सी एन निकालने के आप ये वाले ट्रायंगल में, कौन से में, ट्रायंगल सी डी एन में, अभी हमने क्या ए बी एन में लगाया था, कॉस सिक्सटी कहाँ लगाया था, ट्रायंगल ए बी एन में लगाया था। अब हम ट्रायंगल सी डी एन में लगाने जा रहे हैं कॉस थर्टी। सो <clears throat> यहाँ पे मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ, चलिए यहाँ पे मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ स्टूडेंट्स, इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, ठीक। यहाँ पे देखिए ट्रायंगल सी डी एन में, so triangle C D N में लगा दीजिए कॉस थर्टी डिग्री। कॉस थर्टी क्या होता है, बेस अपॉन हाइपो, बेस कितना है डी एन, और डी एन कितना आया था सिक्सटी, बेस अपॉन में हाइपो, हाइपो कितना है बच्चों सी एन, करेक्ट। अब से कॉस, कॉस थर्टी बच्चों कितना होता है, तो कॉस थर्टी उतना ही होता है जितना साइन सिक्सटी होता है, तो साइन सिक्सटी कितना होता है रूट थ्री बाई टू, यानी कॉस थर्टी होता है root three by two. So root three by two is equals to sixty by C N. Now cross multiplication करेंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ से root three into C N, so root three into C N is equals to क्या हो जाएगा two into sixty, two into sixty कितना होता है वन हंड्रेड ट्वेंटी होता है। ये लीजिए रूट थ्री जाके उधर डिवाइड लगा देगा। इस कैलकुलेशन को हम कहाँ पे करें, चलो यहीं पे देख लो, सी एन कितना हो जाएगा one twenty divided by root three, लेकिन बच्चों ये फाइनल आंसर नहीं है। अब इसको रेशनलाइज करोगे तो सी एन कितना आ जाएगा आपका, यहाँ पे कर दे रहा हूँ, तो C N is equals to one, ओहो भाई यहाँ नहीं आ पाएगा, चलो मैं आपको नेक्स्ट करके दिखाता हूँ। सी एन कितना आ गया one twenty by root three, है ना, सी एन कितना आ चुका one twenty by root three. अब इसको रेशनलाइज कर दो, so one twenty by root three, root three से न्यूमरेटर में और रूट थ्री से हम डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करेंगे, तो चेक कर लीजिए बच्चों कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी इंटू रूट थ्री और divided by root three into root three, three होता है, ठीक। तो इस तरीके से थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और ये जीरो आ गया, ये लीजिए, सो फोर्टी रूट थ्री आ गया, ये लीजिए क्या दिक्कत है। तो सी एन की लेंथ कितनी आ गई forty root three metre, correct. यानी कि Neeta की सेकंड बिल्डिंग के टॉप से डिस्टेंस कितनी है forty root three, forty root three metre ये, ठीक। तो पार्ट थ्री का आंसर आप खुद से लिख लोगे। Neeta is at a distance, no क्या पूछा था उसने, yes, distance of the Neeta from the top of the tower A B is 40 metre and distance of the Neeta from the top of the tower C D is 40 root three metres, ठीक है। तो दोनों सही हमने बता दिया है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके कर लीजिए। एक और डाउट ये पूछ रहे हैं यहाँ पे, कह रहे हैं कि कभी-कभी क्वेश्चन में सीए का डिस्टेंस, वैसे मैंने तो देखा नहीं बट फिर भी अगर बच्चों कभी-कभी उसने अगर सीए का डिस्टेंस आपसे पूछ लिया, ठीक है ना, ये देखिए ये सी से ए तक का, तो बच्चों एक बात बताओ, सिंपल सी बात है, टावर की हाइट क्या है सेम है, तो सीए का डिस्टेंस कितना हो जाएगा जितना रोड का क्या है विड्थ है, तो रोड का विड्थ कितना था 80 मीटर, तो सीए का डिस्टेंस भी कितना आ जाएगा 80 मीटर। बताओ शायद इसको कोई डाउट है अब?
सर जब हाइट सेम ना हो तब से डिस्टेंस फाइंड करेंगे?
आ, जब हाइट ना सेम हो तो ये तो अब सिचुएशन देखनी पड़ेगी। अगर हाइट नहीं सेम है मान लो तो ये इस तरीके से और यहाँ पे ये इस तरीके से। अगर हाइट नहीं सेम है तो देख लेते हैं भाई क्या सिचुएशन है है ना? ये इस तरीके से और आ, मैं रैंडम वैल्यूज ले ले रहा हूँ है ना? ये कोई हाइट है आपकी है ना? टावर और ये कोई है ठीक? और उसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ से? ये यहाँ से परपेंडिकुलर आपको ड्रॉ करना पड़ेगा ठीक? ओके समझ रहे हो ना? ये आपकी फ़र्स्ट टावर होगी सपोज़ स्मॉल एच इसकी हाइट है और सेकंड टावर की हाइट क्या है? कैपिटल एच है ठीक? सही है? तो ये अगर स्मॉल एच है तो यहाँ से ये स्मॉल एच हो जाएगा। फिर कैपिटल एच में से स्मॉल एच आप माइनस कर दोगे तो ये कितना आ जाएगा? एच माइनस एच आ जाएगा ये वाला, ठीक? और ये देखिए, ये फ़र्स्ट मतलब सेकंड टावर का टॉप है ए बी वाले का, और ये आपका क्या है? सी डी वाले का है, ठीक? अब कुछ नहीं करना है, आपको ए से सी को ज्वाइन कर देना है बस। और एक बात बता दे रहा हूँ, अभी अभी देखिए रोड की जब चौड़ाई देके रखा था आपको डीबी ये 80 मीटर था, समझ लो, है ना? तो आपको ये भी 80 आ जाएगा, है ना? अब हम क्या करेंगे, ध्यान से चेक कर लो, कुछ नहीं करना है इसमें। आप सी को ए से ज्वाइन कर दिया करिए, ठीक? अब बताओ, क्या आपने अच्छा ये वाले पॉइंट का कुछ ना कुछ नाम रख दीजिए। Let us स्टूडेंट्स ये वाले पॉइंट का नाम क्या है? कुछ भी है एम है, मान लो। तो ट्रायंगल ए देखो, ये वाले पॉइंट का नाम एम है, ये 90 डिग्री हो जाएगा, ठीक? तो बच्चों, समझ रहे हो क्या आप? देखो ए फिर से समझिए, ये पूरी हाइट है ए बी टावर की कैपिटल एच ये स्मॉल एच है सी डी वाली टावर तो ये स्मॉल एच है तो ये स्मॉल एच यहाँ सी से सामने एक परपेंडिकुलर डालोगे किसके ऊपर? ए बी के ऊपर। और उस परपेंडिकुलर का नाम क्या है? सी एम चेक कर लो। तो ये सी एम परपेंडिकुलर हो जाएगा क्या? ए बी करेक्ट अब बताइए बच्चों, ये पूरा अगर एच है और ये स्मॉल एच है तो क्या आप ए एम की लेंथ नहीं निकाल पाओगे? ए एम कितना हो जाएगा? Capital H minus small H भाई कैपिटल एच में से स्मॉल एच माइनस कर दो ए एम आ जाता है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर ए एम आ जाएगा so capital H minus small H ये लीजिए। कुछ ना कुछ तो आ जाएगा ना। एच माइनस स्मॉल एच ये लीजिए, ठीक। अब आप क्या करोगे, आपको ट्राइंगल ए एम सी ले लेना है। तो इन ट्राइंगल ए एम सी और आपको लगाना है अब पाइथागोरस थ्योरम, ठीक। अब trigonometry नहीं, अब पाइथागोरस थ्योरम, यानी कि ट्राइंगल ए एम सी में 90 के अपोजिट कौन है, ए सी, ये लीजिए। तो ए सी का स्क्वायर बराबर क्या कर दोगे आप, ए एम का स्क्वायर और प्लस सी एम का स्क्वायर। तो यहाँ से एसी आ जाएगा। अब ए एम तो पता चल ही चुका है ना, एच माइनस एच, यानी कि भाई कुछ ना कुछ कैपिटल एच होगा, कुछ ना कुछ स्मॉल एच होगा, माइनस कर देंगे, एच माइनस एच आ जाएगा। कर लोगे अब बताओ?
Yes sir yes sir.
हाँ, तो ये तरीका होता है, ये भी आप समझ लो, ओके।